मुख्यमंत्र अशो गहलोत अपने बेटे वैभो गहलोत के चुनाप रचार के लिए जोदपूर में तुफानी जनसंपर कर रहे हैं। इस दुरान शपन से व्यधिक प्रोग्राम किये गए और इसी कड़ी में सीम ने एक दरजन सी व्यधिक जगों पर अब तक जनसंपर कर लिया। वैभो गहलोत के पक्ष में मतदान करने की जनता से अपील की। सबसे पहले सीम अशो गहलोत रातनाडा यूथ हॉस्टल के पास माताजी के मंदर में दर्शन के लिए गए और लोगों से वैभो गहलोत के समर्थन में वोट की अपील की। इसके बाद सीम ने रातनाडा के पूर्विया प्रजापती समाज के भवन में जनसंपर किया। जोदपूर दोरे पर है आज सीम अशो गहलोत और अपने पुत्र और साथी जोदपूर के कॉंग्रेस उमिद्वार वैभो गहलोत के समन्थ उनके समर्थन में आज जनता से वोट की अपील की। मुखे मंतरी आज 56 से व्यादिक स्थानों पर जनसंपर करेंगे। जनोर, अजमिर और कोटा जाके आए हम दोगे। सब जगह एक साथ महाहूल है। फर्स पेजमिय भी इस सदे अच्छी है। और दूसरे फेजी देए लेक्ष्ण होगे। वहांके भी हलाद बड़े अच्छी बने वहे हैं। और बीजेपी वाले मुक्राय होगे हैं। इतलिए वह अनलगर परशाय करते है। शबसे बड़ी बात ही है। इनका कोई भी केंडेट। इक केंडेट होने के नाते चुनाव में वोट मांगने की स्थिति में नहीं है। जो पूर शांतत है या वर्तमान शांतत है। उनकी आलदेटी पतली है। कि पान थाल उनने क्या उपलबी हासिल करी अपने छित्र में। कैसा उन्हें जन्तरंबग रखा। कैसे हमागी जन्ता के सुख दुख में काम आये। क्या विकार किया। उस पे बोने लिए कुछ तयार नहीं है। सिर्ब मोदी, पाकिस्तान, सेना। इस पकार से लोगों गुम्रा कर रहे है। मतलब कहने का मतलई है। पांत है लोगों मुखा मिला। कोई उन्हें काम किये नहीं, जंदर संबर किया। हम गमन में रहे। इस तमाम जगापन की बहुत हल पतला है। सब मोदी जी नाम रोट मांगे।